Welcome to the Babli's kitchen. तो यहाँ पर हमने बेसन लिया है, उसमें सबसे पहले नमक डाला है, फिर हल्दी पाउडर, फिर उसके बाद हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद हम इसमें डालेंगे हींग, और फिर इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला के इसको, इसका एक बैटर बना लेंगे। तो इस तरह से इसका एक थिक बैटर बना लेना है। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में सरसों का तेल गर्म होने रख दिया है। उसके बाद हम इसमें एक एक करके ये पकौड़ी बनाएंगे। हम उन्हें फ्राई करने के लिए इस तेल में डाल देंगे। इस तरह से इसे सारी जो पकौड़ियाँ हैं वो हम तेल में फ्राई होने के लिए डाल देंगे। पकौड़ी को हमको जब तक फ्राई करना है जब तक कि इनका कलर गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाए। पकौड़ी जो है फ्राई हो गई हैं, इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने छाछ ली है ये, और इसे हमने बेसन के साथ मिला लिया है क्योंकि यहाँ पर हम कड़ी बना रहे हैं। हमने एक बर्तन में घी लेना है। इसके बाद उसमें हम डालेंगे हींग, जीरा, कड़ी पत्ता, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और इसे अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे ये जो हमने बेसन और छाछ जो मिला लिया था एक साथ, अब हम इसमें इसको डाल लेंगे। इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। इस तरीके से इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब हमको कढ़ी को 15 से 20 मिनट तक कुक करना है। अब हम इसमें वही जो हमने पकौड़ी बनाई थी उनको डाल देंगे।
तो यहाँ पर अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार और इसको फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमारी ये कड़ी पकौड़ा की recipe रेडी है।